सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म खस्ता कचौड़ी, हरी मटर की कचौड़ी आज हम बनाएँगे। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई गरम कर लिए, उसी में हम डाल लेंगे तेल। जैसे ही तेल गरम हो जाए उसमें डाल दीजिए एक चम्मच जीरा, साबुत जीरा, और इसे थोड़ी देर भून लीजिए। जैसे ये भुन जाए इसमें डाल दीजिए लहसुन। चार छः कली हमने लहसुन लिए हैं। आपके मटर जितना है उसी हिसाब से आप लहसुन ले सकते हैं। और दो हरी मिर्च, तीखा आपको जितना पसंद है उसी हिसाब से आप मिर्च भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे भून लीजिए थोड़ी देर। ये जैसे ही भुन जाए अब इसमें ऐड कर लीजिए हरी मटर। हरी मटर और स्वाद अनुसार नमक। अब इसे भून लीजिए। जब तक मटर ना पके तब तक इसे इसी तरह से भूनते हुए इसे पकानी है। अरे ये जब थोड़ी सी भुन जाए इसमें डाल लीजिए एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद फिर इसे भूनते रहिए। इसी तरह भूनते हुए इसे मटर को पकानी है। मटर बहुत जल्दी पक जाता है। और ये देखिए हमारा मटर पक गया। अब इसे गैस ऑफ करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये हमने एक बाउल लिए हैं, उसी में हम डाल लेंगे एक कप मैदा, एक कप गेहूं का आटा। आप चाहे तो खाली मैदा से या खाली गेहूं के आटे से भी आप बना सकते हैं, जिसे आपको अच्छा लगे आप उसी से बना लीजिए। स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम ऐड करेंगे घी। एक बड़े चम्मच इसमें घी ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, यानी मैन कर लेंगे, अच्छे से इसे मिलाएंगे। घी डालने से हमारे कचौड़ी जो है खस्ता बनेंगे, इसीलिए हम इसमें घी डाल रहे हैं। और इसे अच्छी तरह से इस तरह से मैन कर लेनी है। ये हमारा मैन हो गया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी। इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते ऐसे आटे को अच्छे से गूंथ लेनी है। अगर आप कचौड़ी के लिए आप गूंथ रहे हैं आटा तो थोड़ी सी आटा टाइट गूंथिए, थोड़ी सी टाइट डो लगानी है। जैसे हम रोटी के लिए बेलते हैं उससे थोड़ी सी टाइट आटे को गूंथनी है। ये हमने आटे को गूंथ लिए। अब इसे हम कवर करके रख लेंगे। और ये हमने जो मटर भून के रखा था ये हमारा ठंडा हो गया है। अब एक मिक्सी जार लेंगे, उसी में डाल लेंगे मटर को। सारे मटर को इसमें डाल देंगे।
अब इसमें डाल लीजिए एक चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब इसे हल्की दरदरा ग्राइंड कर लीजिए। और ये देखिए हमने हल्की दरदरा इसे ग्राइंड कर लिए। ये देखिए इस तरह से पूरी तरह से इसे ग्राइंड करना कर लिए। बस दो तीन बार इसे मिक्सी को घुमानी है। और ये हमारे जो आटे गूंथ के रखे थे, इसे हम दोबारा गूंथ लेंगे। और इसका लोइयाँ हम तैयार करेंगे। जितनी बड़ी बड़ी आपको कचौड़ी बनानी है, उतनी बड़ी बड़ी लोइयाँ तैयार कर लेनी है। लोइयाँ तैयार करके रखने से कचौड़ी बनाने में आसान होगी। ये हमने इसी तरह से सारे लोइयाँ तैयार कर लिए और एक कचौड़ी लेंगे। देखिए इस तरह से एक लोइयाँ लेनी है और इसी तरह से दो उंगली के मदद से इसे घुमानी है। अब इसमें डाल लेंगे जो मटर के स्टफिंग हमारे इसमें डाल देंगे और इसे उंगलियों के मदद से इस तरह से थोड़ी सी पहले प्रेस कर लेनी है। उसके बाद हथेलियों से इस तरह से इसे प्रेस करनी है। ये देखिए बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल है और इसी तरह से हथेलियों से इस तरह से प्रेस कर लेनी है। ना ही बेलन या चक्की किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती नहीं है, बस आप हाथ से इसी तरह से इसे बना के तैयार कर लीजिए। और ये देखिए हमारे कितना अच्छा बन के तैयार हो गया है। अब इसे एक प्लेट में रखते जाएँगे और एक हम बना के दिखाते हैं। एक लोइयाँ लेनी है इस तरह से और इसे दो उंगली के मदद से इस तरह से कटोरी जैसे शेप बनानी है। अब इसमें डाल लीजिए हरी मटर का स्टफिंग। आपको जितना डालनी है उतना आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसे इस तरह से पहले थोड़ी प्रेस कर लीजिए और इसी तरह हथेलियों की मदद से इस तरह से प्रेस कर लेनी है। ये देखिए, उसके बाद इस हथेली से इस तरह से प्रेस कर लेनी है। बहुत ही आसान, बहुत सिंपल है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए, ये भी हमारे बन के तैयार हो गया है। इसी तरह हम बाकी सभी को तैयार कर लिए हैं। अब चलिए इसे फ्राई करनी है। ये हमने पहले से ही तेल गरम करके रखा था। अब सारे कचौड़ी को हम इसी में डाल लेंगे। अब इसे हम फ्राई करेंगे। पहले फ्लेम को हाई रखनी है, उसके बाद फ्लेम को लो कर लेनी है। और धीमी आंच में इसे धीरे धीरे इसे पकने के लिए छोड़ दीजिए। धीरे धीरे इस तरह से, तभी जब आप लो फ्लेम में बनाएंगे तभी आपके जो कचौड़ी है खस्ता बनेंगे। अगर हाई फ्लेम में भून लेंगे तो ये अच्छे से पकेंगे भी नहीं और खस्ते भी बनेंगे नहीं और अंदर से कच्चा भी रह जाएंगे। तो इसीलिए लो फ्लेम में इसे पकाइए। और ये देखिए आप क्रैक हो गया है, आप देख सकते हैं जो कचौड़ी क्रैक हो गया है तो आप मान लीजिए कि एक की कचौड़ी एकदम खस्ता बनी है।
इसी तरह से इसे धीमी आंच में पकाइए और ये देखिए हमारे अच्छे से पक गया है कचौड़ी। आप देख सकते हैं लगभग सारे हमारे कचौड़ी केक बन गया है तो हमारे कचौड़ी खास्ता बन गई है। अब इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। ये देखिए, देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा कचौड़ी बन के तैयार हो गया है। इसी तरह हम बाकी कचौड़ियों को भी फ्राई कर लेंगे। इसमें डाल दीजिए सारी कचौड़ी, पहले फ्लेम हाई रखनी है, उसके बाद इसे फ्लेम को लो कर लेनी है। और इसी तरह ये भी देखिए कितना अच्छा हमारे खस्ता बन के तैयार है। इसमें भी क्रैक आ गया है, इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इसी सब्ज़ी के साथ या चटनी के साथ या सॉस के साथ, जिसके साथ भी आपको खाने के मन हो, इसे गर्मा गर्म बनाइए और खाइए। देखिए इसी तरह से ये हमने खाने निकाल लिए हैं। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।